Hello ji everyone, welcome and welcome back to my channel Aamna creative style. आज हम लोग ये जो वायरल ड्रेस है सबसे ज़्यादा फ्लावर Rose Cut वाला, आज हम यही बनाना सीखेंगे कि हम इस फ्लावर को किस तरीके से ड्रेस के ऊपर ड्रॉ कर सकते हैं और बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक पेपर लेंगे, उसके ऊपर फ्लावर को ड्रॉ करेंगे। चार इंच की फ्लावर मैंने ड्रॉ कर ली है, आप गूगल से निकाल कर इसे ड्रॉ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है प्लेन जॉर्जेट का फैब्रिक और यहाँ पर मैंने जो फ्लावर ड्रॉ किया था वो इसके नीचे रख दिया और उसे अब हम चौक की मदद से यहाँ पे निशान लगा लेंगे फैब्रिक के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पे निशान लगाने के लिए हमने इसको अच्छे से ऑल पिन से भी इसे सेट कर दिया है। जो हिजाब वाली पिन होती है उसे सेट कर दिया था ताकि जो कपड़ा है हमारा इधर से उधर हिले नहीं और हमें ड्रॉ करने में आसानी हो। इसके बाद मैंने इसे पहला जो फ्लावर है वो इसे मैं बना रही हूँ फ्रेम पे अटैच करके, ठीक है। आप इसे विदाउट फ्रेम भी बना सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे अच्छे से फेविकोल लगा लिया है। आप दूसरा वाला ग्लू गन जो होता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हो। वो जो फैब्रिक वाला फेविकोल होता है वो भी हम इसकी जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास यही था तो मैंने यही वाला इस्तेमाल किया। और उसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है गोल्डन वाली चैन। और ये जो गोल्डन चैन है यहाँ पर ये मुझे पड़ी है थर्टी रुपीज़ पर मीटर, ठीक है। और अब मैं इसको धीरे धीरे इस तरीके से अच्छे से अटैच कर लूँगी। तो मैंने क्या किया ना, पहले फेविकोल को लगा लिया, उसके बाद पाँच मिनट रेस्ट होने दिया ताकि ये हल्का सा सेट हो जाए, ठीक है। सेट होने के बाद धीरे धीरे मैं इसे चैन को अच्छे से लगा लूँगी। और अभी हमें क्या करना है ना, पहले तो हम विदाउट कटिंग किए हुए लगा रहे हैं जहाँ तक ये और अपने आप राउंड राउंड मुड़ के सेट हो जाए, ठीक है। जहाँ पे मुझे ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पे मैं इसे कट कर सकती हूँ। तो यहाँ पे अब ये मुड़ नहीं रहा है चैन और अब मैं इसे यहाँ पर कैंची से कट कर लूँगी। आप इसे कटर से भी कट कर सकते हैं, आसानी से कट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे अब इसे हम अच्छे से सेट करके सारे जितने भी चैन है वो हर एक तरीके से अच्छे से जितनी भी पत्तियाँ हैं इन सभी पे हम लगा लेंगे। और पूरा जो फ्लावर है हमारा उसे हम अच्छे से चैन सेट कर देंगे, चैन लगा के उसे अच्छे से सेट कर लेंगे, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। और इसी तरीके की और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये जो ड्रेस है ना ये बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग पर है आजकल, तो बस हम इसीलिए इस फ्लावर को बनाना सीख रहे हैं किस तरीके से हम इस फ्लावर को बना सकते हैं, ठीक है जी। अब मैंने क्या किया, फ्लावर को जो है पहले फेविकोल से इसलिए चिपकाया क्योंकि वो आराम से सेट हो गया। उसके बाद अब मैं इसे सुई धागे से स्टिच कर दूँगी, ठीक है। तो मैंने पहला वाला जो चैन है उसको लिया है, दो टाके लगाए हैं। फिर हर दो दो नग के गैप से लेकर मैंने यहाँ पे स्टिचिंग कर दी है, ठीक है। तो हमें स्टिचिंग ज़रूर करना है क्योंकि ये हमें लॉन्ग टाइम के लिए चलानी है ना ड्रेस, तो स्टिचिंग करने से हमारी ड्रेस जो है काफ़ी दिनों तक चलती है। और अगर आपने ड्रेस को अच्छा बनाना है तो आप अच्छा वाला चैन इस्तेमाल कीजिएगा जो कि बाद में काला नहीं पड़े, ठीक है? उसके बाद इसे हम यहाँ से कट कर लेंगे। जो कट वर्क है, ये कट वर्क हम इस तरीके से कैंची से निकाल लेंगे। आप इसे अगरबत्ती जला के भी नीचे से इस तरीके से निकाल सकते हैं ताकि आपका फैब्रिक अच्छा रहे और कटिंग अच्छे से हो। मैं यहाँ पे कैंची से निकाल के आपको दिखा रही हूँ। और आप बताइए मेरा डिज़ाइन जो बना है वो बनने के बाद कैसा लग रहा है? क्या मैंने बिल्कुल एग्जैक्ट बनाया है फ्लावर? और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी कमेंट कीजिएगा और आपको और कौन सी वीडियो मुझसे चाहिए ये ज़रूर मुझे बताइएगा। तो आज ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।